आज हम देखेंगे आयनात्मक विसलेशन वालुमेटिक एनलिसिस ठीक है तो आयनात्मक विसलेशन क्या है ये जन ना जनते हैं तो आयनात्मक विसलेशन किसी मित्रण में उपस्थित अवयाओं की सही मात्रा के रसायनिक विसलेशन की वह भी थी है जिसमें दिये गए पदार्थ के विलियन के निश्चित आयतन में बिले पदार्थ का भाद किसी दूसरी ज्याद विलियन यानी प्रमारिक विलियन के साथ अनुमापंद वारा ज्याद कर लेते हैं ये आयनास्मक विसलेशन है अठाथ किसी मिस्टरण है कोई भी मिस्टरण है उसमें वो पस्षित अव्याव है उसकी सही मात्रकीरा साइस में निक विसलेशन की भी थी है जिसमें दिये हुए जो पतार्थ है उस विलियन की निश्चित आयतन में जो विले पतार्थ है जो उस आयनात्मक विसलेशन तो आयनात्मक विसलेशन का जैसे उप्योग है उसमें तुल्यांकी भार ग्याद करना और मिस्रड की प्रतिसत रचना ग्याद करना ये उसमें दो प्योग है फिर इसमें दिखते हैं विलियन क्या है तो विलियन दो या दो सेदिक पतारतों के जो समांग मिसरर है वो विलियन कहलाता है और फिर उसमें दिखते हैं विलियन की जो नारमलता है माल वब नारमलता है समस्ते हैं नारमलता विलियन की तो किसी विलियन के एक लिटर में घुले हुए विले के ग्राम तुल्यांग की भारों की संख्या उसकी नारमलता कहलाती है फिर मानक विलियन क्या है यह जानते हैं मानक विलियन मानक विलियन वह विलियन है जिसके निश्चित आयतन में विले पतार्थ की मात्रा ग्यार्थ है वो मानक विलियन है फिर इसमें देखते हैं नार्मल विलियन अर्धनार्मल विलियन तो वह विलियन जिसके एक लिटर में पतार्थ का एक क्राम तुल्यांग की फार भुला हो नार्मल विलियन कहलाता है और आयतनी विचलेशन में प्राया ऐसे विलियन खुरुक्त होते हैं जिसके एक लिटर में क्राम तुल्यांग की फार की अंसिक मात्र भुली होती है ऐसे विल्यनों को उपनार्मल विल्यन कहा जाता है और यदि किसी विल्यन मिखे एक लिटर में पतार्थ की ग्राम तुल्यंग की फार का आधा खुला हुआ होता है तो उसे अर्धनार्मल विल्यन कहा जाता है ठीक है? फिर विल्यन की जो सांदलता है तो किसी विलियन की ज्यात आयतन में विले की जितनी मात्र उपस्थित होती है वह विलियन की संद्रता कलाती है जिसमें एक भारात्मा विले की संद्रता वाले विले की संद्रता का ग्यात संद्रता वाले विले की सहता से निकालते है अथात अनुमापन वह विती है जिसमें एक ग्यात संद्रता वाले विले की संद्रता ग्यात दो संद्रता वाले विले है उसकी सहता से निकालना एक अनुमापन कहलाता है तो अनुमापन की कुछ प्रकार है जैसे अमले मित्री तथा छार मित्री अनुमापन, आक्ति करण अप्ट्रेन अनुमापन और छेपण अनुमापन आधी है, ठीक है? तो इस प्रकार से अनुमापन को हम ग्याद कर लेते हैं, इसी में देखते हैं आयगाफ की सूचक क्या है इसमें प्रकार की सूचक जो होता है, इसमें सूचक की पारे में जनते हैं, वह पतार्थ जो अपनी उपस्तिती के काड़ा, किसी रसायनी क्रिया के पूर होने की सूचना, रंग बतल कर देता है, वो सूचक कहलाता है, इसमें पहला है आंतरिक सूचक, यानि इसे अनुमापन करने वाले विलियन को मिला दिया जाता है, इसमें H धन आयं के सुंद्रता में परिवर्तन होने पर सुचक, रग परिवर्तन करता है, जासे Phenopsyllin और Methyl Aurene. इसी प्रकार बाही सुचक है, इसे अनुमापन में प्रियुक्ता विलियन से नहीं मिलाया जाता, अनुमापन क्रिया के समय विलियन से एक बुन निकाल कर सुचक मिला देते हैं, जो रंग परिवर्षन करके क्रिया के फून होने की सुचना देती है, और तिसरा है स्वता सुचक, अनुमापन में प्रियुक्ता एक विलियन इसमें देखते हैं मुलर्ता के बारे में तो एक लिटर विलियन में उपस्थित किसी विले के ग्राम अड़ों यानि मौलों की संख्या उस विलियन की मुलर्ता कहलाती है जसे उदारे में देखते हैं एक मुलर्ता यानि स्टोडियम हाइड अड़ों है स्टोडियम हाइड आग्साइड के एक लिटर विलियन में उसका एक ग्राम अड़ों यानि एक मौल अर्था चारीज ग्राम विले यह है इस विलियन की मुलर्ता एम पर आपके लाहों का विले की ग्राम विलियन का आइकन लेटर में वी बुलर्ता है फिर नेक्ट क्लास में देखेंगे विलेनों की प्रकृति के अधार पर अनुमा पन की प्रकार